तो ट्रेडिंग में सबसे ज़्यादा जो लोग गलती करते हैं वो है कि सही स्ट्राइक प्राइसेस चूज नहीं कर पाते हैं। उन्हें पता ही नहीं है कि डेल्टा क्या होता है और डेल्टा काम कैसे करता है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये जो डेल्टा होता है वो क्या होता है और ये कैसे काम करता है और आप इसकी मदद से कैसे सही स्ट्राइक प्राइसेस चूज कर सकते हो। ठीक है, तो अगर आप एक ऑप्शन बायर हो या फिर ऑप्शन सेलर हो, मैं दोनों के हिसाब से बताऊंगा कि आपको कौन सा डेल्टा चूज करना चाहिए ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कर सको। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं अभी मार्केट चल रहा है 22,550, ठीक है, 550 के आसपास चल रहा है। तो यहाँ पर हम कॉल्स की बात करेंगे। तो ये जो येलो है ये जितना भी है ये हमारा in-the-money हो गया, ठीक है। ये जो ब्लैक्स है वो हमारा out-of-the-money हो गया, ठीक है। और ये जो 22,550 जहाँ पर अभी मार्केट चल रहा है ये हमारा at-the-money हो गया, ठीक है। तो ये कॉल साइड का हो गया। वैसे ही हम अगर पुट साइड का ले रहे हैं तो पुट साइड का ये जो हो गया ये आपका out-of-the-money हो गया, ये आपका in-the-money हो गया, और जहाँ पे मार्केट चल रहा है अभी वो at-the-money हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्यों बताया, क्योंकि आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि in-the-money क्या होता है, out-of-the-money क्या होता है और at-the-money क्या होता है, ठीक है। तो मान लो निफ्टी का जो प्राइस है वो सौ रुपये बढ़ता है तो जो प्रीमियम होगा उसमें मुझे at-the-money में कितना प्रीमियम मिलेगा, ठीक है। तो वही हमें डेल्टा बताता है, ठीक है। जो डेल्टा है वो हमें यही बताता है कि जितना भी प्राइस बढ़ेगा उसके हिसाब से जो प्रीमियम मुझे मिलेगा वो कितना मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एग्जांपल लेता हूँ ये। तो मान लेते हैं हम अभी मार्केट चल रहा है 22,550 के पास, तो यहाँ पे 22,550 का जो कॉल होगा अगर मैं यहाँ पर लेता हूँ जो कितने रुपए पे है, 57 रुपीज पे है अभी, ठीक है। यहाँ पर हम देख सकते हैं 57 रुपीज के आसपास चल रहा है। तो यहाँ पर मान लो 100 रुपए बढ़ता है मार्केट, मतलब 22,650 चला जाता है मार्केट, तो मेरा जो प्रीमियम है वो कितना मिलेगा मुझे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे डेल्टा दिखा रहा है 0.55, तो यहाँ पर आपको मिलेंगे 55 रुपीज। अगर मार्केट 100 रुपये बढ़ता है, निफ्टी का प्राइस 100 रुपये बढ़ता है, तो आपको इस स्ट्राइक प्राइसेस पे जो प्रीमियम मिलेंगे वो मिलेंगे 55 रुपीज, ठीक है। अगर आप in-the-money में जाते हो, ठीक है, अगर आप in-the-money में जाते हो तो आप यहाँ पे देख सकते हो, अगर आप मान लो 22,450 का अगर कॉल लेते हो, ठीक है, और 124 रुपीज अभी चल रही है, तो आपको कितने मिलेंगे, 79 रुपीज मिलेंगे। अगर 100 रुपये मार्केट बढ़ेगा तो आपको यहाँ पर मिलेंगे 79 रुपीज। मैंने क्या किया, जो डेल्टा का प्राइस है उससे इंटू कर दिया 100 को, ठीक है। मैं जितना in-the-money जाते रहूँगा उतना मुझे डेल्टा का प्राइस मिलेगा, मतलब प्रीमियम मुझे मिलेंगे ज़्यादा। वैसे ही मैं जितना भी out-of-the-money जाऊँगा, मतलब जैसे ही मैं 22,600 का लूँगा तो यहाँ पर मुझे कितने रुपए मिलेंगे, 38 रुपीज़। अगर मैं वैसे ही 22,800 का कॉल लेता हूँ, मतलब deep out-of-the-money call लेता हूँ, तो मुझे कितने मिलेंगे, 4 रुपये। अगर मार्केट 100 रुपये बढ़ेगा तो मुझे मिलेंगे मात्र 4 रुपये, ठीक है। तो बहुत लोग क्या करते हैं, यही करते हैं, एक्सपायरी वाले दिन 2 रुपये का कॉल लेकर के बैठ जाएंगे, तो उन्हें कितने मिलेंगे, 4 रुपये। अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो 100 रुपये। तो क्या फ़ायदा है इसका, ये जीरो हो जाएगा।
चार रुपये जितना मिलेगा उससे ज़्यादा थीटा डीके हो जाएगा। अब थीटा डीके क्या होता है ये मैं आपको अगले एक वीडियो बना करके बताऊंगा, ठीक है। ये मैंने बताया कॉल साइड के लिए, ठीक है। अब मैं बताता हूँ पुट साइड के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हम, अगर मार्केट चल रहा है twenty two thousand five fifty पे, तो यहाँ पर अभी प्रीमियम चल रहा है फिफ्टी टू रुपीज़, ठीक है। मार्केट अभी लाइव है इसलिए आप देख रहे हो प्रीमियम के प्राइसेस बढ़ घट रहे हैं। तो यहाँ प्रीमियम चलने लगा रहा है अभी फिफ्टी रुपीज़, ठीक है, फिफ्टी टू हो गया, ठीक है। अगर मेरा सौ रुपये बढ़ता है, मार्केट अभी चल रहा है twenty two thousand five fifty पे, ठीक है, अगर सौ रुपये बढ़ता है, छः सौ पचास रुपये चला जाता है, तो मेरा जो स्ट्राइक प्राइसेस का जो कॉल होगा वो कितना बढ़ेगा, वो फिफ्टी फाइव रुपीज़ बढ़ेगा, और क्योंकि यहाँ डेल्टा का प्राइस है फिफ्टी फाइव, ठीक है। वैसे ही हम in-the-money पुट लेते हैं, मतलब इस साइड जाते हैं, ठीक है, twenty two thousand five fifty, twenty two thousand six hundred. अगर मान लो हम लोग लेते हैं twenty two thousand six hundred, तो यहाँ पर मुझे मिलेंगे सत्तर रुपये। इतना डीप in-the-money लेते हैं twenty two thousand seven hundred, तो हमें मिलेंगे एटी एट रुपीज़। अगर मार्केट एक रुपये बढ़ेगा तो मेरे को मिलेंगे पॉइंट एटी एट रुपीज़, ठीक है। अगर मार्केट सौ रुपये बढ़ेगा तो मुझे मिलेंगे एटी एट रुपीज़। अगर मान लो आप ले लेते हो twenty two thousand nine fifty का पुट, ठीक है, डीप in-the-money पूरा, ठीक है, तो आपको मिलेंगे सौ रुपये के जगह पे सौ रुपये। अगर आपका निफ्टी सौ रुपये बढ़ता है तो आपको मिलेंगे सौ रुपये प्रीमियम में, ठीक है। अभी चार सौ सोलह चल रहा है तो आपको मिलेंगे पाँच सौ सोलह रुपये। वैसे ही अगर आप out of the money put लेते हो तो आपको कितने मिलेंगे, अगर मान लो आप twenty two thousand four fifty का पुट लेते हो तो आपको मिलेगा मात्र ट्वेंटी एट रुपीज़। और वैसे ही आप twenty two thousand two hundred का पुट लेते हो तो आपको मिलेंगे मात्र तीन रुपये। जिससे क्या फ़ायदा हो गया, यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत समझ में आने लगा होगा कि कौन सा स्ट्राइक प्राइसेस मेरे लिए बेस्ट होगा, ठीक है। तो इसको मैं और अच्छे से समझा देता हूँ आपको कि कौन सा स्ट्राइक प्राइसेस आपके लिए बेस्ट होगा। तो अगर आप एक ऑप्शन बायर हो तो मैं आपको बताता हूँ कि आपके लिए बेस्ट स्ट्राइक प्राइसेस कौन होंगे, ठीक है। अगर आप एक ऑप्शन बायर हो, ठीक है, तो आपके लिए बेस्ट स्ट्राइक प्राइसेस जो होंगे वो आप पे डिपेंड करेगा, ठीक है। अगर आप एक रिस्की ट्रेडर हो, ठीक है, अगर आप एक रिस्की ट्रेडर हो जो डीप in-the-money जा करके कॉल ले सकते हो और आपके पास कैपिटल भी अच्छा खासा है, तो आप क्या कर सकते हो, आप deep in-the-money call या पुट ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मान लो अभी मार्केट चल रहा है twenty two thousand five hundred fifty, ठीक है, तो आपके पास अगर कैपिटल अच्छा खासा है और आप रिस्क ले सकते हो, मतलब आप volatility को झेल सकते हो, तो आप क्या कर सकते हो, आप twenty two thousand two hundred का कॉल ले सकते हो या फिर twenty two thousand two fifty का कॉल ले सकते हो, ताकि आपके अगर सौ रुपये बढ़ेंगे तो आपके यहाँ पे नाइन्टी फाइव रुपीज़ मिलेंगे, मात्र पाँच रुपये कम, बट यहाँ पर आपका कैपिटल भी ज़्यादा लगेगा, ठीक है। वैसे ही अगर आप पुट लेना चाहते हो तो twenty two thousand seven hundred ले सकते हो, सेवन फिफ्टी ले सकते हो, मतलब अगर आप रिस्की ट्रेडर हो तो आप in-the-money कॉल या in-the-money पुट ले सकते हो। वैसे ही आप अगर नॉर्मल ट्रेडर हो मेरे जैसे, आप अगर चाहते हो कि ना ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, नॉर्मल रिस्क लेना है और नॉर्मल volatility के साथ मुझे काम करना है, तो आप क्या कर सकते हो, आप एट द मनी कॉल या पुट ले सकते हो। मतलब अगर मार्केट चल रहा है 22,550 पे तो मैं 550 का ही कॉल या 550 का ही पुट लूँगा, ठीक है। ना ही ज़्यादा in-the-money जाऊँगा, ना ही ज़्यादा out-of-the-money जाऊँगा। यहाँ पर मुझे मिलेंगे 44 रुपीज़ अगर मेरे 100 रुपये पड़ते हैं तो। और out-of-the-money कॉल या पुट है, अगर आप एक ऑप्शन बायर हो तो आपको क्या है, आपको सोचना भी नहीं चाहिए कि आपको out-of-the-money कॉल या पुट लेना है। और ये क्यों नहीं होना चाहिए ये मैं आपको बाद में बताऊंगा, जब थीटा के मैं वीडियो बनाऊंगा तब, कि आपको out-of-the-money कॉल या put as a option buyer क्यों नहीं लेना चाहिए। और अगर आप एक ऑप्शन सेलर, ठीक है, तब आपको क्या करना चाहिए। तो अगर आप एक ऑप्शन सेलर हो, ठीक है, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको पहले देखना चाहिए मार्केट का क्या स्ट्रक्चर है। अगर मार्केट साइडवेज है तो आप क्या कर सकते हो, आप out-of-the-money कॉल या पुट लो, आपके लिए बेस्ट होगा, ठीक है। अगर मार्केट का स्ट्रक्चर साइडवेज है तब आप डीप out-of-the-money भी ले सकते हो। जैसे अगर मान लो अभी मार्केट चल रहा है 22,500 पर, ठीक है, नीचे आ गया मार्केट अभी तो 500, 550 के आसपास चल रहा है, तो ये हमारा एट द मनी कॉल हो गया, ठीक है, एट द मनी कॉल या पुट हो गया। तो यहाँ पर अगर मार्केट देखूंगा मैं कि साइडवेज है कि नहीं, अगर मार्केट साइडवेज है मान लेते हैं हम, ठीक है, तो मैं क्या करूंगा एज ए ऑप्शन सेलर मैं यहाँ पर दूर out-of-the-money कॉल या पुट लेकर के बैठ जाऊंगा। तो मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पर 22,650, ठीक है, 22,650 का कॉल लेकर के बैठ जाऊंगा, जो मुझे उन्नीस रुपये देगा। अभी ये 14 रुपीज़ पे चल रहा है, या फिर 600 का कॉल लेकर के बैठ जाऊंगा जो 25 रुपीज़ पे चल रहा है, और उसका जो डेल्टा है वो 29 है, ठीक है। मतलब अगर 100 रुपये पड़ेगा तो मेरा जो डेल्टा है वो 30 रुपीज़ बढ़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे time decay का बेनिफिट मिलेगा, इसलिए मैं out-of-the-money कॉल या पुट लूँगा। वैसे ही अगर पुट साइड जाऊँगा तो मैं क्या करूँगा, मैं 350 का लूँगा या 300 का लूँगा, ताकि ये मेरे जीरो हो जाए और मेरे 7 रुपीज़ और 11 रुपीज़ में प्रॉफिट हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन सेलर्स को time decay का बेनिफिट मिलता है, इसलिए उन्हें क्या करना चाहिए, उन्हें out-of-the-money कॉल या पुट लेना चाहिए अगर मार्केट साइडवेज है। अगर मार्केट ट्रेंडिंग है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको ऑप्शन बाइंग ही करना चाहिए, ऑप्शन सेलिंग नहीं करना चाहिए। ऑप्शन सेलिंग केवल तब करना चाहिए जब आपका मार्केट साइडवेज है, ठीक है। आप समझ गए होंगे कि डेल्टा क्या होता है, ठीक है, और डेल्टा की मदद से आप सही स्ट्राइक प्राइसेस कैसे चूज कर सकते हो। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को। Thank you so much guys.